अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my YouTube channel good food kitchen. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ methi Gosht की बहुत ही अच्छी रेसिपी। तो इसके लिए मैंने लिया है Beef 1 kg और साथ में मैंने दो हड्डियाँ बड़ी सारी इसमें रखवा ली हैं मिख वाली, उससे इसमें बहुत अच्छा जायका आएगा। इसमें आप डालेंगे दो लीटर पानी। पानी ऐड करने के बाद में आपने इसमें डाल देने हैं दो मीडियम साइज़ की प्याज स्लाइस किए हुए या मोटे मोटे कटे हुए। साथ में इसमें डाल देंगे सुरख मिर्चें दो टेबलस्पून के करीब और इसमें ऐड कर देंगे हल्दी हाफ़ टी स्पून और साथ में इसमें ऐड कर देंगे नमक। नमक इसमें जाएगा तकरीबन half one and half teaspoon के करीब। और उसके बाद में इसमें ऐड कर देंगे ज़ीरा वन टीस्पून और लहसुन अदरक का पेस्ट वन टेबलस्पून। ये सारी चीज़ें ऐड करके इसे एक बॉयल देंगे और उसके बाद में इसे लगा देंगे स्टीम प्रेशर कुकर में 20 मिनट के लिए तेज़ आंच के ऊपर, ताकि गोश्त अच्छा सा गल जाए। देखिए गोश्त बहुत अच्छा सा गल गया है, हड्डियाँ भी सारी इसकी बहुत अच्छे से पक चुकी हुई हैं। हड्डियाँ जो है इसमें बहुत अच्छा जायका लेकर आएंगी। फिर इसमें डालेंगे हाफ़ कप ऑयल। ऑयल इसमें हाफ़ कप इसलिए जाएगा कि पहले से ही इसमें हड्डियों का भी ऑयल अच्छा खासा निकला हुआ है। फिर इसमें आठ से दस आप सब्ज़ मिर्चें कटी हुई ऐड कर दें। देखें इसकी मिक जो है इसमें बहुत अच्छा जायका लेकर आएगी। आप इस पॉइंट पे हड्डियों को निकाल भी सकते हैं ताकि इसे आप एंड पे शामिल कर दें। फिर हम गोश्त की अच्छे से भुनाई कर लेंगे और इसका ऑयल सेपरेट कर देंगे। जब ऑयल जो है इस तरह से सेपरेट होना शुरू हो जाए, इसका मतलब है कि आपकी भुनाई अच्छे से हो चुकी है। देखिए ऑयल बिल्कुल अलहदा से हो चुका है। इस पॉइंट पे हम इसमें ऐड कर देंगे methi. methi मैंने वन किलो ली है। एक किलो methi लेकर आपने उसे बारीक काट लेना है और अच्छे से वॉश करके उसे आपने ड्राई कर लेना है, उसका सारा पानी निकाल के। और उसके बाद में ये ऐड कर देनी है आपने गोश्त के अंदर और फिर इसे अच्छी तरह से गोश्त में हम मिक्स कर लेंगे। methi में आपने कोई भी पानी नहीं रहने देना और ना ही आपने मसाले में कोई पानी ऐड करना है। methi जो है वो अपने ही पानी में पकेगी और बेहतरीन जायका जो है वो लेकर आएगी। methi के ला बहुत लाजवाब ये सब्ज़ी है, इसके बेशुमार फ़ायदे हैं। अब इसके बाद मैंने इसे ढाँप दिया है। 20 से 25 मिनट तक हम इसे पकने के लिए छोड़ देंगे और बीच-बीच में हम चमचा भी चलाते जाएंगे। देखें 25 मिनट के बाद में methi जो है वो बिल्कुल रेडी हो चुकी है। माशाल्लाह से देखें ज़बरदस्त किस्म की methi जो है वो तैयार हुई है, मिल चुकी है और इतनी ज़बरदस्त इसकी खुशबू जो है वो आ रही है।
अब मैं आपको इसे डिश आउट करके दिखाती हूँ। आप इसे रोटी के साथ खा सकते हैं। सर्दियों की ये सौगात बहुत ही लाजवाब है और जायके और फ़वाइद में तो इसका सानी कोई भी नहीं। आप इसे एक ट्राई ज़रूर दीजिएगा और इस रेसिपी को आप जब बनाएं तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि ये आपकी methi Gosht जो है वो किस तरह का बना है और इसका जायका कैसा आया है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन को प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाली सारी मेरी वीडियोस रिसीव हो सकें। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। आइंदा तक की रेसिपी के लिए अपना ख्याल रखिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।